नमस्कार गाइस, bullish bull master में आपका स्वागत है। बात करेंगे मंडे को मार्केट में गैप अप होगा या गैप डाउन। आज हमने कहां पे ट्रेड किया, आज का डे काफी अल्टीमेट था। nifty, banknifty भी ब्रेकआउट हुआ, सेंसेक्स की expiry तो एक अल्टीमेट हो गई, मिड कैप nifty ने तो मॉर्निंग में भी ब्रेकफास्ट डन कर दिया। क्या मंडे को भी ये बरकरार रहेगा फायर, वो सारी चीजें डिस्कशन करेंगे। क्या गैप अप होगा, गैप डाउन होगा, बीटीएसटी लेना है तो कौन से लेवल्स पे प्लान करना है, याद रखिएगा। तो सबसे पहले गाइस इस यहाँ पे साढ़े तीन बजे से पहले, मार्केट क्लोज होने से पहले आपको वीडियो मिल जाती है, फुल्ली एजुकेशनल सपोर्ट होता है। तो टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। टेलीग्राम का ओरिजिनल लिंक वो आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगा। मैं नहीं चाहता कि आप गलत चैनल ज्वाइन कर लो, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वही ज्वाइन करना। पहले बात करेंगे कि कल हमने क्या बताया था। याद रखिए टुमारो मार्केट की भविष्यवाणी के अंदर बताया मार्केट में कल बड़ा ब्रेकआउट की तैयारी, बड़े ब्रेकआउट की तैयारी लिखा हुआ था sensex expiry बिग मूव, जो लिखा मार्केट ने वो मूवमेंट किया है। तीन सौ रुपए की कॉल सीधा तेरह सौ चली गई। तो सोचो यहां पे फिर गाइस आपको लेवल्स भेजे थे और ये यहां पे देखेंगे, आज की बात करता हूं, और यहाँ पे सारी चीजें भेजी थी और अपना क्रूड ऑयल के लेवल्स भी मिलते हैं, क्रूड ऑयल का वीडियो स्ट्रेटजी भी बना के आपको भेज दी थी। यहाँ पे हर एक चीज फ्री में आपको मिलती है, फ्री ऑफ कॉस्ट, याद रखिएगा इस चीज को। मैं चाहता हूँ गाइस आपको लर्निंग सपोर्ट करूं। क्रूड ऑयल में भी हमने ट्रेड किया था। उसके बाद में आज के दिन आते हैं, बोला था भाई ready for sideways open market. और यहाँ पे बात करिए गाइस, nifty प्लस में ओपन हुआ, banknifty डाउन में ओपन हुआ, लेकिन डाटा तो बुलिश था भाई, बेरिश तो कुछ था ही नहीं, मार्केट को तो ऊपर ही आना था। कल मार्केट ने आपको ट्रैप किया, आज फिर ट्रैप किया, उसको भी जानेंगे। ओके गाइस, तो यहां पे देखो डाटा मिसमैच ओपन हुआ। मिड कैप nifty देखो नौ पॉइंट पे, nifty कहां पे ओपन हुआ सत्रह point market gap up open होता है, उसके बाद मार्केट चार सौ पॉइंट ऊपर जाता है। इससे अच्छी बात है बीटीएसटी ना ले तो बेहतर है या बीटीएसटी ले तो बेहतर है। इसका मतलब बीटीएसटी नहीं भी लेते तो भी चलता। और मैंने बताया भी था बीटीएसटी को फुल्ली अवॉइड कर सकते हो। कल के दिन मैंने आपको बताया था बीटीएसटी को फुल्ली अवॉइड कर सकते हो, क्योंकि मार्केट में थोड़ा सा मामला गंभीर है। No BTST today, tomorrow Friday game changing day. और आपने देख लिया जो डाउन साइड फंसे थे वो फंसे हुए रह गए। आपने एक चीज सुनी होगी गाइस कि बजट डे के दिन आपने सुना मार्केट 11 पॉइंट क्रैश हो जाएगा, 10 परसेंट क्रैश हो जाएगा, मार्केट में अब भाई सुनामी आने वाली है, डाउन साइड ही मूवमेंट रहेगा। क्या होता है ना, जब लोग ज्यादा सोचते हैं कि मार्केट गिरेगा तब मार्केट नहीं गिरेगा, लोग सोचेंगे मार्केट ऊपर जाएगा, तो हमेशा मार्केट आपसे दो कदम आगे चलता है। इस चीज को ध्यान रखिएगा। हर कोई बंदा बोलेगा ना कि मार्केट ऊपर ही ऊपर जाएगा, तब वो ऊपर नहीं जाएगा, तब गिर जाएगा। इस चीज को हमेशा ध्यान रखिएगा। मार्केट ने एक अच्छा रिटेस्ट लिया, अभी देखेंगे, अच्छे से एनालिसिस करेंगे, टाइम है आपके पास पूरा वीडियो देखने का भी। ओके, याद रखिएगा हमेशा गाइस साढ़े तीन बजे से पहले आपके लिए वीडियो अपलोड कर देता हूं, तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। और पचास हज़ार सब्सक्राइब होने के बाद हम यहाँ पे आपको गिव अवे भी देने वाले हैं। तो आपको बताया था कल के वीडियो के अंदर कि फिन अपना finnifty और banknifty दो के अंदर ही गाइस यहाँ पे ये आपको चीज देखने को मिली थी। क्या मिली थी? यहाँ पे एक फ्लैग पैटर्न था। फ्लैग पैटर्न की वजह से मार्केट गैप डाउन होता है। डाउन होने के बाद कभी वो डाउन आया ही नहीं। आने के बाद एक बड़ी सी कैंडल बना के रिकवरी करके साइडवेज होके सेकेंड हाफ में मार्केट ने एक अपना लेवल तोड़ा था finnifty और banknifty ने। ओके गाइस, उसके बाद में हम आते हैं यहाँ पे, ये आपको मिड कैप nifty का लेवल्स भेजा, अल्टीमेट फायर किया था, banknifty का लेवल्स भेजा था, बताया भी था गाइस फिफ्टी वन थाउजेंड, अभी आगे चल के बताऊंगा। nifty, सेंसेक्स, हर चीज का लेवल भेज दिया। सेंसेक्स में हमने 923 को ट्रेड बनाया था, अस्सी हजार एक सौ का कॉल जो 300 का ये 1300 में कन्वर्ट हो गया और मॉर्निंग में रीटेस्ट भी लिया। यहाँ पे मॉर्निंग में प्रॉफिट मिलने के बाद यहाँ पे देखो nifty का अपसाइड का लेवल्स प्रोवाइड किया 24,510 का, जो आप देख सकते हो अभी nifty कहाँ पे है भाई, 810 प्लस है, 810 प्लस है, ठीक है। और बैंक सेंसेक्स का देखेंगे अपसाइड का 80,310 का, banknifty का दिया ही नहीं। क्यों? क्योंकि banknifty वैसा मूवमेंट कर ही नहीं रहा था। दोनों एक्टिव होते हैं, अच्छे प्रॉफिट देते हैं गाइस, दोनों एक अच्छा मूवमेंट देते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपको अगेन बोला था कि भाई क्या फायर, क्या फिर से सेंसेक्स फायर करेगा, यहाँ पे अपडेट दिया और उसके बाद में ये लेवल एक्टिव होते हैं। एक बम्पर मार्केट में फायर होता, लाइव स्ट्रीम पे था और बोला भी था कि भाई मार्केट में सिर्फ अपसाइड का मूवमेंट है। याद रखिएगा, इतना बोल दिया मैंने आपको। अब अगेन गाइस देखो यहाँ पे 11 बजे आपको अगेन बोल दिया गाइस, मार्केट इतना ऊपर जाने के बावजूद भी आपको बोला था कि भाई please not move only upside जब तक कोई रिवर्सल कैंडल नहीं बन जाए, नो रिवर्सल ओनली बुलिश, और यहां पे डाटा बुलिश। उसके बाद में 11 बजे आपके पास मैसेज आता है banknifty अपसाइड एक्टिव कब होगा, इक्यावन हजार पच्चीस के बाद। मार्केट तो भाई उस समय पचास हजार सात सौ पे चल रहा था, लेकिन हम वेट किए और यहां से हमने 300 पॉइंट banknifty में भी मिले, अगर कोई banknifty का वेट कर रहा था। अब बात करेंगे कि भाई मंडे को मार्केट गैप अप हो रहा है, गैप डाउन हो रहा है, फटाफट से एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस के साथ साथ हमें एक दो चीजों की जरूरत भी है गाइस। सबसे पहले हम बात करेंगे वीकली सॉरी वीकली टाइम फ्रेम की, वीकली एनालिसिस करेंगे। वीकली यहां पे देखोगे nifty यहां पे हम एक डोजी बना के मार्केट बुलिश कैंडल क्लोज करता है, मार्केट एक कंटिन्यू दो वीक बुलिश था और अगेन यहां पे मार्केट में गाइस एक इन्वर्टेड हैमर बना के मार्केट बुलिश क्लोजिंग कर रहा है और अगला वीक आप कह सकते हो बुलिश रहेगा। मिड अब banknifty अपना सॉरी यहाँ पे मिड कैप ओपन हो गया, मिड कैप nifty भी यहाँ पे बुलिश मूवमेंट बता रहा है, मिड कैप का भी साथ में हो गया। चलो यहाँ पे मैं लेके आता हूँ banknifty. ओके गाइस, तो मैं banknifty लेके आता हूँ यहाँ पे।
banknifty, banknifty okay. यहाँ पे banknifty क्या दिखा रहा है, banknifty एक वीकली टाइम फ्रेम पे एक रिजेक्शन पे था और रिजेक्शन के साथ साथ गाइस एक इसका जो एक ट्रेंड था उस ट्रेंड को मार्केट ने टच किया था, ट्रेंड को टच किया था। अगर nifty को सपोर्ट कर दे banknifty तो अगले वीक में ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, अगर banknifty इसको सपोर्ट कर दे nifty को। तो यहाँ पे आपको दिख रहा है banknifty अपने चैनल में चल रहा है, एक सपोर्ट लिया इसने और nifty बुलिश है। डे टाइम फ्रेम पे आपको क्या दिखेगा, डे टाइम फ्रेम पे nifty ऑल टाइम हाई तोड़ने में जस्ट कुछ पॉइंट दूर है, जस्ट कुछ पॉइंट दूर है। 850 तोड़ दिया तो ये अपने ऑल टाइम हाई को तोड़ देगा। अगर ये ऑल टाइम हाई तोड़ देता है तो गाइस मार्केट एक ऑल टाइम हाई पे है। अगर ऑल टाइम हाई से बाहर निकल जाता है, इतना बुलिश है मार्केट, तो अगर बीटीएसटी प्लान अगर करना भी है अपने को, अगर मंडे को मंडे को मार्केट बता रहा है कि भाई या तो बहुत बड़ा गैप अप हो जाएगा, यहां पे अभी के हिसाब से मार्केट दिखा रहा है गैप अप। ध्यान से देखिए, सैटरडे एंड संडे को है हॉलीडे, अगर कुछ ऐसी नेगेटिव न्यूज आ गई तो ही मार्केट गिर सकता है, अदरवाइज हॉलीडे के चक्कर में मार्केट साइडवेज हो सकता है, साइडवेज ओपन हो जाए, अदरवाइज मार्केट एक गैप अप ओपन होने की तैयारी करेगा। नंबर टू, दो दिन हॉलीडे के चक्कर में अगर आप गैप अप का लिए आपका व्यू है कि मार्केट गैप अप ओपन होगा, फिलहाल मार्केट गैप अप बता रहा है 95% गैप अप बता रहा है गाइस, 95%। अगर 5% कुछ उल्टा सीधा हो गया तो हेजिंग का प्लान जरूर रखना, क्योंकि जब मार्केट में इस तरह से होता है तो हेजिंग भी साथ में करते हैं। अगर कल का होता, कल मार्केट अगर ओपन होता तो हम बीटीएसटी सिर्फ गैप अप में ही लेके जाते, इस चीज को ध्यान रखिएगा। ये ऑन रिस्क है, ऐसा नहीं है कि बीटीएसटी हमेशा गाइस हर ट्रेडर को बर्बाद कर देता है, तो बीटीएसटी को सोच समझ के प्लान किया जाता है। अब आज अगर किसी ने बीटीएसटी नहीं भी लिया तो पूरा कैप्चर मिला प्रॉफिट। ओके, अब चलते हैं अपन 15 मिनट टाइम फ्रेम पे कि हमें क्या प्लान करना है, कहां पे कौन से लेवल्स पे ट्रेड करना है। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि इंपॉर्टेंट चीज बताएंगे कि मार्केट 200 ईएमए से जैसे ही ऊपर आता है बुलिश थे और मार्केट आ गया है भैया ऑल टाइम हाई पे। यहाँ पे मार्केट पहले भी क्लोजिंग कर चुका है, आज भी यहाँ पे क्लोजिंग करने की कोशिश कर रहा है। ऑल टाइम हाई पे है, क्योंकि ऑल टाइम हाई मतलब मार्केट है डबल टॉप। यहाँ पे एक नजरिया मेरा डबल टॉप का भी दिख रहा है। जब मार्केट डबल टॉप में है और कंटिन्यू कल से इस तरह से ऊपर जा रहा है तो एक रिजेक्शन भी चाहिए, एक रिजेक्शन भी चाहिए। अगर मार्केट साइडवेज ओपन हो जाता है यहाँ पे, हो सकता है गलती से यहाँ पे सपोर्ट ले लेगा इस, यहाँ पे साइडवेज होकर डाउन आ जाए, तो रिवर्सल के बाद अगर मार्केट जहां से भी घूमेगा, जहां से भी घूमेगा अपना व्यू अपसाइड के लिए रहेगा बरकरार, और ऑल टाइम हाई मार्केट हो सकता है एक बड़ा गैप अप आपको देखने को मिल जाए। डर की बात इतनी है, ध्यान से समझिएगा गाइस, डर की बात यहाँ पे इसलिए है क्योंकि मार्केट ऑल टाइम हाई पे है, ऑल टाइम हाई पे है। मुझे यहाँ पे अगर आवरली टाइम फ्रेम पे देखता हूँ तो मुझे यहाँ पे ये गैप अप दिखा रहा है। ओके, और अगर गैप अप प्लान करना है तो खुद के रिस्क पे, और क्या बोल रहा हूँ गाइस, हेजिंग का प्लान कर सकते हैं। तो nifty बुलिश है, बात करते हैं banknifty की। banknifty भी भैया बुलिश, banknifty भी देखो इक्यावन हजार पच्चीस के बाद में हमारा अपसाइड का मूवमेंट था और banknifty आ गया है इक्यावन हजार चार सौ पे। इक्यावन हजार चार सौ पे अगर ये गैप अप नहीं होता है तो भाई हम हमें ट्रैप हो गया। हमने कल बोला था कि मार्केट में यहाँ पे ये लेवल तोड़ेगा इस ट्रेंड लाइन को, फिर हम बुलिश हो जाएंगे और इक्यावन हजार के बाद में प्लानिंग करेंगे। परफेक्ट तरीके से मार्केट ने प्लानिंग की है। और अब मार्केट का इस अभी मार्केट के अंदर टोटल 27 मिनट पड़े हैं, हो सकता है 200 ईएमए तक भी पहुंच जाए। 200 ईएमए नहीं पहुंच पाया तो मार्केट अपना इक्यावन हजार आठ सौ के आसपास ओपनिंग होने की कोशिश करेगा अपना banknifty, बट ट्रैप नहीं होना चाहिए। गैप अप आज का ये अपना अपसाइड मूव ट्रैप नहीं होना चाहिए। सैटरडे संडे के चक्कर में बीटीएसटी को अवॉइड भी कर सकते हो, लेकिन व्यू काफी बुलिश दिखा रहा है, मार्केट में डाटा काफी बुलिश दिखा रहा है। finnifty की बात करता हूं तो finnifty भी 200 ईएमए के जस्ट आसपास आ गया। finnifty भी एक पावरफुल था और finnifty भी अपना गैप अप दिखा रहा है, तेईस पाँच सौ के आसपास जाने की कोशिश कर रहा है। क्या finnifty और bank Nifty all time high तोड़ेंगे? तो इसको थोड़ा बड़े गैप अप की जरूरत है। मिड कैप nifty ने अच्छा परफॉर्म किया, ऑल टाइम हाई पे बैठा है ये भी, और ये भी गैप अप ओपन होने की कोशिश करेगा। और इसकी expiry है तो इसमें थोड़ा सा आप इग्नोरिंग करोगे तो भी बेटर रहेगा, आप चाहो तो इग्नोर कर सकते हो। नेक्स्ट इसका गैप अप टारगेट दिखा रहा है भाई ये 740 का, बोले 40-50 पॉइंट का दिखा रहा है। सैटरडे के चक्कर संडे के चक्कर में अगर छोटा गैप अप भी हो सकता है। ऑल ओवर डाटा बुलिश है, अगर कुछ नेगेटिव न्यूज आई तो ही मार्केट में गैप डाउन का असर देखने को मिल सकता है। फिलहाल तो मैं इतना ही कहूंगा भाई, मार्केट में डाटा इज बुलिश। अगर मार्केट गैप अप भी नहीं करता है तो समझ लो ये ऑपरेटर की एक चाल होगी। और अगर आपको बीटीएसटी प्लान करना है तो भैया हेजिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब सैटरडे संडे होता है मार्केट थोड़ा रिस्की होता है, इतना ऊपर चला जाता तो एक दो लोट कॉल की तरफ प्लान करते हो तो एक पुट की तरफ चल के जरूर जाना, दूर का पुट जरूर प्लान करके जाना अगर आप चाहते हो तो। This is for educational, मैं ये नहीं कह रहा कि आप रियल मनी लगा दो, रियल मनी मत लगाना गाइस वीडियो देख के। अगर आपको नॉलेज नहीं है trading का तो किसी के ऊपर आप डिसीजन नहीं ले सकते कि यार रियल मनी लगा दे, ये कर ले वो कर ले, ऐसा कभी मत करना। ओके गाइस, एडवांस वीडियो था ये, ठीक है ना। अगर यहाँ पे रिजेक्शन आ जाता है तो बीटीएसटी पूरा इग्नोर हो जाएगा। यहाँ पे अगर रिजेक्शन आ गया, ये इस कैंडल से अगर बड़ा रिजेक्शन आ गया अगर लास्ट में, तो पूरा बीटीएसटी इग्नोर, इस चीज को ध्यान रखिएगा। banknifty में भी अगर बड़ा रिजेक्शन यहाँ पे मिल गया तो बीटीएसटी पूरा इग्नोर हो जाएगा, क्योंकि मार्केट में जो कंटिन्यू प्लानिंग जो चल रही थी, समझ लो मार्केट एक ट्रैप करने के लिए तैयारी कर दी, तो इस चीज को ध्यान रखिए कि रिजेक्शन नहीं आना चाहिए। 24,800 के नीचे nifty क्लोज नहीं होना चाहिए, इक्यावन हजार तीन सौ के नीचे banknifty क्लोज नहीं होना चाहिए, इस चीज को ध्यान रखिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो के अंदर, वहां पे नेक्स्ट वीडियो में आपको बताया जाएगा पूरे नेक्स्ट वीक में किस तरह से प्लान कर सकते हैं।